कि नमुरा हुआ है आज चार धन्जक मरपांड़े नाम है मेरा कि आज आप लोगों के बीच में आये हैं कुछ भी सिस उपाई ले करके आज की परिवेश में सो लोगों में से हर सतर व्यक्ति रिण से कर सिथ है आज के समाज में हम अध्यात्म के से जोए कौन से ऐसे उपाय करें जिससे रिण के मुक्ति सिख्रता सिख्र हो जाए सरपर्फम एक हम विशेश बद बताएंगे इस हपते के कुछ विशेश तीन रासियों पे कुछ विशेश कूग रहों का प्रभाव है इसमें तीन राखे राशियां मुख्य रुप से हैं मिथुन कन्या और धनों अक्सर रोज रोज सुबह उड़ते ही मुबाईल ये आखबार में अपनी राशी देखते हैं कि आज के मेरा दिन कैसा होगा आज के मेरा रहन सथन कैसा रहागा ऐसे ही परिस्ति में हमने एक छोटा सा सायोग शुरू की आदे रोज तु संभव नहीं है मेरे लिए पर प्रतिक हपते मेरा विशेश राश्यों का कुछ राश्य फल लेके आऊंगा और आप लोगों के बीच में रखूंगा उसके साथ छोटे मोटे परिशानियों का अंजय कुमार पांडे नाम है मेरा आज हम विशेश चर्चा करेंगे किरियर से मुक्ति कैसे पाएं और विस्तर लुपाया मैं तो पहले हम तर्चा करते हैं आज के इन तिन प्रमुख राश्यों का जिस पे कूग रहों का विशेश प्रकोप है उन्हें विशेश पीड़ा हो सकती है उस पीड़ा से मुक्ति पाने के लिए सरपत्व हम बात करेंगे मिथिन राश्य वाली जातक इस हफते किसी भी उत्स आंदोलं या किसी भी भैवरे सब जगहों से बचें यात्रा सुखद रहेगा स्वाधिष्ट भोजन मिलते रहेंगे च्छात वर्प काम्यावी मिलेगी पर जमिय समंधी विवाद उत्पन हो सकता है कमर से नीची चोट लगने की विशेश समौना रह सकती हैं पेट समंधी परिशानी उत्पन हो सकता है कि परिवारिक अन्चाहा विवाद उत्पन होगा कुछ बंते-बंते काम विगड़ेंगे आपके इस हपते मिथुन रास की जातक किसी से किसी डिल न करे कोई मोटी रखम का लेन दिन न करे कि दूसरे नमबर की रास्याती है कन्या